हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का फिर से एक और नई वीडियो में। ये है आप लोगों के लिए nakumatt। देखिए ये है सबसे पुराना nakumatt। ये देखिए ये सबसे पुराना nakumatt है, क्योंकि इसको मैंने करीबन करीबन तीन साल पहले मंगाया था, तीन साल पहले इसको लाया था और आज तक ये मेरे पास अभी के अभी वैसा का वैसा ही पड़ा है। थोड़े बहुत इसकी क्वांटिटी कम है, लेकिन आप लोग इसको देख सकते हो बिल्कुल वैसा का वैसा ही ये अभी तक है। आप लोगों ने इसकी पहली वीडियो देखी होगी, अनबॉक्सिंग वीडियो देखी होगी, तब से लेकर अभी तक ये मेरे पास पड़ा हुआ है। यहाँ पर आप slate pencil देख सकते हो, ये बहुत पुरानी slate pencil है। जी हाँ, सबसे पहले मैंने यही गोल्ड एंड गोल्ड की slate pencil लाई थी इस चैनल पर वीडियोस बनाने के लिए, और आज मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए वही slate pencils है, इसके ऊपर बहुत सारे एक्सपेरिमेंट हो चुके हैं। ये देखिए इसके ऊपर बहुत सारे एक्सपेरिमेंट हो चुके हैं और यहाँ पर अभी तक मेरे पास उतनी की उतनी ये slate pencil है। ये करीबन करीबन तीन साल पहले की slate pencil है, ये करीबन करीबन तीन साल पहले का nakumatt है। इसको एक डेढ़ साल हो चुका है ला के ये वाला nakumatt को। और नीचे आप देख सकते हो, ये देखिए सबसे बड़ा nakumatt हमने खुद ही बनाया था, मैंने खुद ही बनाया था, वो भी घर पर अपने हाथों से nakumatt बनाया था। और बहुत ही सख्त nakumatt है ये। टेस्ट में कैसा है मुझे नहीं पता, ना मैं इसको टेस्ट करने वाला हूँ क्योंकि बहुत ख़तरनाक होता है, इसलिए टेस्ट तो नहीं करना है। ये देखिए, तो ये है मेरे पास पुराने के पुराने, सबसे पुराने slate pencil nakumatt, और ये भी nakumatt है। और अब मैं आपको दिखाता हूँ ये पुराना nakumatt कैसे दिखता है। ये देखिए, ये देखिए, ये हाफ roasted या फुल roasted nakumatt है, जो आप लोगों ने वीडियोस में देखा है ना, बिल्कुल black. उसको कोयले के बीच रोस्ट किया होता है, इसलिए वो कोयले की तरह काला हो जाता है। उसको काले होने का रीज़न वही है कि उसको कोयले के बीच रोस्ट किया जाता है, उसी की वजह से वो काला होता है। अदरवाइज़ वो ये ऐसा होता है देखने में। ये देखिए, अगर आप इसको पानी में डालोगे तो ये अलग टाइप से रिएक्ट करेगा। वहाँ पर पहले ये टूट जाता है, फिर ये उसके बीच थोड़ा सा घुल जाता है और उसके बीच ये बिल्कुल ऐसा स्लिपरी हो जाता है। हम इसके ऊपर भी एक्सपेरिमेंट करके दिखाएंगे आपको, मैं दिखाऊंगा कि पानी के बीच इसका क्या होता है। ये slate pencil मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, बिल्कुल पुरानी slate pencil है ये। मुझे अभी भी पता है कि अगर आप लोग इसको खाते हो तो अभी अभी आपको इसको देखकर क्रेविंग हो रही होगी, क्योंकि इसकी क्रेविंग बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, बहुत ज़्यादा मन करने लग जाता है इसको खाने का। और ऐसा उन्हीं के साथ होता है जो बहुत ज़्यादा खाते हैं या फिर जिनको पीका डिजीज़ होती है या फिर आयरन या कैल्शियम की कमी होती है, उनके साथ ही ऐसा होता है। तो ये है मेरा सबसे पुराना स्टॉक। जी हाँ, पुराना स्टॉक इसको बोला जा सकता है, क्योंकि ये बहुत पुरानी slate pencil है, ये nakumatt है, ये slate pencil बहुत पुरानी है। और इससे भी पुरानी मेरे पास slate pencil है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन वो पैकेट्स में है, ये खुली है।
ये खुली है तब से ओपन ही है, ये इस पैकेट में ये आई थी। और आप लोग यकीन कर सकते हो कि इसका प्राइस चार सौ रुपये है जी। ये देखिए इतनी सारी slate pencil है, ज़्यादा उतनी है नहीं, और इसका प्राइस चार सौ रुपये है। अगर आप यही यही slate pencil अगर आप दुकान से ओपनली ख़रीदते हो, दस बीस रुपए की ये slate pencil आपको मिल जाती है। इतना फ़र्क होता है ऑनलाइन और ऑफलाइन या शॉप में। और वहीं पर यहाँ पर ये जो nakumatt है, ये इसको मैंने लाया था डेढ़ सौ रुपये का। इस पैकेट में इतना सा था ये। कुछ को मैंने कुक किया, कुछ को मैंने ऐसे ही रोस्ट किया है, कुछ को ऐसे ही एक्सपेरिमेंट में मैंने लगाया, लेकिन जितना ये बचा है ना इतना ही इसमें आया था। और इसका प्राइस डेढ़ सौ रुपये था। ये वाला जो nakumatt है इसका प्राइस दो सौ के आसपास ही था। इतना सा है, ये देखिए इतना सा है ये, यहाँ तक था ये, और सिर्फ और सिर्फ दो सौ रुपये। सोच सकते हो कि आप दो सौ रुपये कितना ज़्यादा होता है सिर्फ इतने से nakumatt के लिए। और ऐसा भी नहीं है कि क्या बोलते इसको सिर्फ किसी और चीज़ के लिए यूज़ किया, किया जाता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसको सिर्फ और सिर्फ खाने के लिए यूज़ किया जाता है। तो ये है मेरा सबसे पुराना स्टॉक जिसको बोला जा सकता है, जो कि मैंने सबसे पहले मंगाई थी, ख़रीद कर लाई थी। ये देखिए सबसे पहली slate pencil है ये, जो कि मैंने वीडियोज़ के लिए, ये सारी मैंने वीडियोज़ के लिए ही लाई थी। सबसे पुराना जो nakumatt है वो ये है, उसके बाद ये है। और भी मेरे पास बहुत सारे हैं वो पैकेट्स में, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए पुरानी slate pencil कैसी दिखती है। अगर आप लोगों को लिए चाहिए तो नीचे आप मुझे कमेंट करके बता सकती हो। ये पुरानी slate pencil है, बहुत पुरानी है ये, सच्ची सी बात है, ये बहुत पुरानी है। और इसका जो डस्ट है ना वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा यूज़ की गई है, वीडियोज़ के लिए यूज़ की गई है, इसलिए इसका डस्ट भी ख़त्म हो चुका है। तो ये है मेरा पुराना स्टॉक, सबसे पुराना स्टॉक। तो ये थी आज की वीडियो, छोटी सी वीडियो, ऐसे ही आपको ये स्टॉक दिखा दिया और पुराने nakumatt कैसे दिखता है वो भी आपको मैंने दिखाया। ये देखिए slate pencil भी कैसे दिखाई। बहुत सारे लोगों के मन में अभी भी सवाल रहता है कि अभी भी वो यही सोचते हैं कि जो भी मैं ये सारी चीज़ें मंगाता हूँ इसको मैं खाता हूँ, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप लोगों ने मेरी वीडियोस में देखी होगी, यही slate pencil, यही nakumatt यूज़ होता है और बहुत पहले से दो तीन सालों से ये यूज़ होता आ रहा है। अभी 2024 लग चुका है, तो आप लोग सोच सकते हो कि तीन साल बहुत होती है। तीन सालों से मैंने ये सारी चीज़ें अपने पास रखी है सिर्फ और सिर्फ वीडियोज़ के लिए। बाकी आज अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो को ज़रूर से लाइक करके रख दो, वीडियो को ज़रूर से लाइक करके रख दो। नीचे कमेंट करके मुझे बताना कि मैं नेक्स्ट वीडियो क्या करूँ। मेरे पास आजकल आइडियाज़ नहीं है कि मैं किस टॉपिक के ऊपर वीडियोज़ बनाऊँ, इसलिए मैं रैंडम वीडियोज़ आजकल बना रहा हूँ। थोड़ा सा बिजी शेड्यूल है, इसलिए मैं प्रॉपर तरीके से नहीं बना पा रहा हूँ। लेकिन अगर आप लोग कमेंट करोगे नीचे तो मैं आप लोगों के लिए जैसी वीडियोज़ आप लोग बोलोगे वैसे वीडियोज़ इस चैनल पर बनाऊंगा। नीचे इस चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करके रख दो, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख दो। मैं आपके लिए बहुत सारी वीडियोज़ इस चैनल पर लाऊंगा, बहुत ही काम की वीडियोज़ इस चैनल पर आप लोगों के लिए आएगी। तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख दो। नीचे आज नीचे आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि आज की वीडियो कैसी लगी, ज़रूर से कमेंट करके बता सकते हो। और आपकी स्क्रीन पे यहाँ पर दो वीडियोज़ आ रही होगी, आप किसी एक वीडियो पर क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हो।